कववा को रोटी खिलाने से क्या होता है आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एक नहीं बलकि 10-10 फायदे और यह जो 10 फायदे होते हैं यह आपके लिए बहुत ही काम के होते हैं क्योंकि इस फायदों में आपको आपके संतान प्राप्ति का भी सुक मिल जाता है कववा कुँए इस इस तरह से है कि कववा आमोमन हर जगण पायाता है कई बार आपके घर के छटपर कववा आता होगा कंई लोग कववा को रोटी क्या आते हम सब्सक्राया के कि कववा को रोटी खिलाने से क्या-क्या फाइदा होता है तो पहला जो है कववा को भोजन कराने से सत्रू का नास होता है सनी बार के दिन अगर काले कववा को रोटी खिलाने से पहले रोटी के ऊपर अपने सत्रू का अगर आप नाम लिग देते हैं और यह कारिकरम आगर आ परातार 21 दिरों तक करते हैं तो रोटी अगर इस तरह से खिलाते हैं तो दिरे दिरे आपके सत्रू का जो है नास होना स्टार्ट हो जाएगा और जो सत्रू है वो सांत होना भी स्टार्ट हो जाएगा दूसरा कववा को तेल लगा कर रोटी खिलाने से मन में कुछ बुरा होने की संभावना जैसे विचार खतम हो जाते हैं। कववे को रोटी खिलाने से व्यक्ति के साथ कोई अनिष्ट नहीं होता है या इसकी संभावना कम हो जाती है। हिंदु धर्म गाय को रोटी खिलाने की भी परंपरा है, गाय को माता लक्ष्मी का भी रूप माना जाता है, तीसरा, कई बार आपके परिवार के सदस्य, मिर्तिव के बाद नीज योनी के अंदर चले जाते हैं, इससे परिवार या फिर व्यक्ति पर पित्री दोस लग जाता ऐसे में कव्वे को स्राध पक्ष में रोटी खिलाने से पुर्वचों को त्रिप्ति मिल जाती है, और उनके कष्ट कम हो जाते हैं, इससे आपके पुर्वार जल्ध ही नीज योनी से मुक्त हो पाते हैं, और इसके बाद आपको भी सुख सांती मिलने ही शुरू हो जाती है चौथा, घर की छट पर सुबा के समय कव्वा अगर काओ काओ कर रोकर बोलता है तो यह एक सुब संकीत होता है, ऐसा माना जाता है कि इससे आपका घर सुद्ध हो जाता है, इस दोरान कव्वे को रोटी खिलाने से पुन्य फल की प्राप्ति होती है, हलाकि आज कल लोग छ कोजन खिलाने से यम्राज प्रशन होते हैं और जीवन में कोई भी परिसानिया नहीं आती है, यदि कोई कववा बार बार किसी जीवे इनसान के आसपास मन राता है, तो इसका मतलब होता है कि जल्द ही उस इनसान की मिर्ति होने वाली है, छटा, काला कववा को भगवान सन सनीदेव प्रसन होते हैं और व्यक्तिक के जीवन को कष्ठों से मुक्त करते हैं शाथवा कववार को रोटी खिलाने से पासान होने बचाता है, वैसे वह ब्युर्द हर जानवरो और पशू पक्षियों को ACH करनेprofits को रोटी खिलाने से बीजनस में आप éta Gil आला आर्ट माना गया इस अंसार की में प्रकृति ने सिर्फ मनुष्य को ही विवेक्सिल प्रानी बनाया है इसलिए व्यक्ति को अन्य प्रसुपक्षियों के प्रती सहानु भूति रखनी चाहिए आठवा कई बार कुंडली में काल सर्फ दोस लग जाता है कुंडली में अगर राहू और केतु के बीच जब सभी गरह आ जाते है तो कुंडली में काल सर्फ दोस लग जाता है ऐसे में काले कववे को रोटी खिलाने से कुंडली में काल सर्फ दोस का असर कम हो या फिर खतम हो बैट कर बोलता था, तब लोग कहते थे कि कववा ऐसा तब करता है जब घर में कोई अतिती आने वाला होता है, कववा का घर की छत पर बोलना, घर में अतिती के आने की सूचना देता है, यदि छत पर कववे दिखे तुसे रोटी अवश्री खिलाना चाहिए, ऐसा करने से घ पानी में भीगोकर कववे को खिलाने से डमपत्ती को संतान सुख्य प्रापति होती है। रोजान अगर आप कववा को रोटी खिलाने से तो सनीदेव प्रसंद रहते हैं और अपनी किरपा आप बर्साते रहते है। प्राप्त व्यक्ति अपने जीवन में सभी सुखों को बोगता है और उनके जीवन सनीदेव कष्ट कभी नहीं देते हैं तो आज के इस वीडियो मैंने आपको बताया कि कवगे को अगर आप रोटी खिराते हो तो उससे क्या-क्या आपको फल मिलता है कैसा लगा वीडियो नी उससे जरूर पताईएगा चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद